नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं प्रखर श्रीवास्तव एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो है article 20 of the Indian constitution, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल। कहते हैं ना दोस्तों, heart and soul of Indian constitution कहा जाता है आर्टिकल नंबर 20 एंड 21 को। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो article 20 है। ये वीडियो शुरू करने से पहले आ, मैं एक नई मुहिम शुरू करना चाहता हूँ। अब से मैं जब भी कोई नया वीडियो लेकर आऊँगा, उस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ अपने एक थॉट शेयर करूँगा जो मैंने कहीं से पढ़ रखे हैं। आ, क्योंकि स्वामी विवेकानंद ने एक बात कही थी, अगर आपने दिन भर में कुछ नया नहीं जाना तो मान लीजिए आपने दिन भर में कुछ नया नहीं सीखा और आपका वो दिन व्यर्थ गया। तो आज का ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके साथ कुछ लाइन शेयर करना चाहता हूँ कि ना किसी हम सफ़र से ना हमनशी से निकलेगा, तेरे पैरों का कांटा है तुझसे ही निकलेगा। मतलब दोस्तों, ज़िंदगी में हम जो भी करते हैं, अच्छा बुरा, ये सब कुछ हम पर निर्भर करता है। अगर हमारी ज़िंदगी में कुछ गलत होता है तो वो हमारी कमियों की वजह से होता है, तो हम किसी को, हमें कभी किसी को ब्लेम नहीं करना चाहिए। तो ये बात याद रखिएगा और निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। दोस्तों, article 20 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता क्या है? It has taken care to safeguard the right of person accused of crime. अगर किसी इंसान ने कोई क्राइम कर रखा है, अगर कोई इंसान अक्यूज्ड है, लॉ की लैंग्वेज में फॉर एग्जांपल अगर कोई इंसान क्राइम करता है उसे अक्यूज्ड बोला जाता है, तो उसके सेफगार्ड के लिए article 20 में, उसकी सुरक्षा के लिए article 20 में कई सारे प्रावधान हैं। पर्सन, यहाँ पर जो पर्सन मैंने कहा, जो अक्यूज पर्सन गए, वो हो सकता है भारत का नागरिक हो, भारत का नागरिक ना हो, कोई कॉरपोरेशन भी हो सकती है। और ये एक बात याद रखिएगा दोस्तों, ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी भी article 20, article 21 suspend नहीं हो सकती। इसीलिए इन दोनों आर्टिकल का बड़ा महत्व है भारत के संविधान में, क्योंकि जब इंदिरा गांधी ने 1975 में इमरजेंसी लगाई थी तो उस दौरान नेशनल इमरजेंसी के दौरान फंडामेंटल राइट को एब्रोगेट किया जा सकता था। मगर जैसे कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आया जनता आ, पार्टी की, जनता दल की सरकार में, आ, ये प्रावधान आया कि नेशनल इमरजेंसी हो चाहे भारत में किसी भी तरह का कुछ भी हो, article 20 article 21 कभी भी स्थगित नहीं होगा। तो article 20 दोस्तों क्या करता है? article 20 accused person को क्या प्रोवाइड करता है? अक्यूज्ड पर्सन को सेफ गार्ड प्रोवाइड करता है, ठीक है। It also constitute the limitation on the legislative power of the union and the state legislature. और ये जो यूनियन और स्टेट लेजिस्लेचर के पास जो लेजिस्लेटिव पावर है उसमें भी ये कुछ तरह का लिमिटेशन लगाता है, क्योंकि अनलिमिटेड चीज़ अगर मिल जाती है ना तो फिर तानाशाही शुरू हो जाती है, फिर देश देश नहीं रहता, जमहूरियत जमहूरियत नहीं रहती। तो article20 में तीन पर्टिकुलर दोस्तों टॉपिक हैं जिसके बारे में हम बैक टू बैक बात करेंगे, और इस टॉपिक पर बात करने के बाद आप समझ जाएंगे कि ये जो मैं राइट ऑफ अक्यूज्ड पर्सन की बात कर रहा हूँ इसका मतलब क्या है, क्योंकि अक्सर लोगों को लगता है कि अरे यार एक क्रिमिनल का भी कोई अधिकार होना चाहिए। तो सबसे पहला जो राइट है वो है expostfactolaw, जो article20 में आता है। article20 subsection 1 क्या कहती है? No person shall be convicted of any offense except for violation of law in force at the time of the commission of the act charged as an offense, nor be subjected to a penalty greater than that which might have been inflicted under the law in force at the time of the commission of the offense. मतलब अगर मैं इसको, अ, कहते हैं ना निचोड़ अगर मैं निकालूं, क्रक्स निकालूं, तो ये कहता है that new law can not punish an old act. मान लीजिए कोई आदमी है ए, वो इस वक्त कोई क्राइम करता है, उसके सज़ा तीन साल का, अ, तीन साल की उसको जेल होती है, वो सज़ा वगैरह काट के आता है, दस साल के बाद इसी क्राइम के लिए तीन साल की जगह पाँच साल की सज़ा या मान लीजिए सात साल की सज़ा हो जाती है, तो क्या उस इंसान को दोबारा से सज़ा काटनी होगी? तो ये नहीं हो सकता, because new law can not punish an old act, कि नया लॉ पुराने किए गए किसी भी कृति को आपका पनिश नहीं कर सकता। It means that legislature cannot make law which provides for punishment of act which were committed prior to the date, date when it came into force. मतलब मान लीजिए, जैसा कि मैंने बताया, इस वक्त किसी पर्टिकुलर क्राइम के लिए कोई लॉ है, कल को ये लॉ अगर बदलता है, मान लीजिए तीन साल से सात साल की सज़ा का प्रावधान आता है, या मान लीजिए सज़ा ही ख़त्म कर दी जाती है इस पर्टिकुलर क्राइम के रिगार्डिंग, तो ऐसा नहीं है कि इस डेट, मतलब जिस दिन ये लॉ नया आया उसके प्रीवियस डेट में अगर किसी ने ये क्राइम कर रखा है तो उसको नए लॉ के तहत आप क्या करोगे, पनिश करोगे। नहीं। अगला है दोस्तों डॉक्ट्रीन ऑफ doublejeopardy. ये कहता है article subsection part two, no person shall be prosecuted and punish for the same offence more than once. For example, अगर मैं एक नॉर्मल सी बात आप लोगों से पूछूं कि क्या आपको अगर एक ही गलती के लिए बार-बार सज़ा दी जाए तो आपको लगेगा ना कि भाई मेरे साथ गलत हो रहा है। ठीक उसी तरह किसी भी इंसान को एक क्राइम के लिए दो बार सज़ा नहीं दी जा सकती। ये article20 subsection 2 doctrine of doublejeopardy कहती है। और दोस्तों ये आर्टिकल इसलिए लाया गया ताकि कुछ-कुछ चीज़ों को अवॉइड किया जा सके, लाइक हैरासमेंट, ठीक है, Which must be caused for successive criminal proceeding where the person has committed only one crime. There is a law maxim related to this, nemo debet bis vexari. This means that no person shall be put twice in peril for the same offense. मतलब कि एक बार क्राइम करने के लिए आप किसी इंसान को दो बार सज़ा नहीं दे सकते। किसी एक पर्टिकुलर क्राइम के लिए, मान लीजिए कोई इंसान है, उसने चोरी की या मान लीजिए कि उसने कोई भी क्राइम किया और उसके लिए वो ऑलरेडी सज़ा काट चुका है, तो क्या आप दोबारा उस इंसान को प्रीवियस किए गए क्राइम पर सज़ा दे सकते हो? ऐसा आप नहीं कर सकते according to doctrine of double jeopardy. Article subsection part two of the Indian Constitution. और दोस्तों article 20 सबसेक्शन 3 क्या कहता है? The no person accused of any offence shall be compelled to be a witness against himself. आप किसी भी इंसान को मजबूर नहीं कर सकते कि वो खुद के खिलाफ गवाही दे। This is based upon a legal maxim which means that no man is bound to accuse himself. The accused is presumed to be innocent till his guilt is proved. और एक बात याद रखिएगा, कोई इंसान गिल्टी है या नहीं है इसका फैसला करने वाले हम और आप कोई नहीं होते हैं। एक इंसान तब तक आपका इनोसेंट है जब तक कि वो कोर्ट के द्वारा गिल्टी प्रूफ नहीं हो जाता। मैं मानता हूं कि पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है, नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि पैसे के दम पर जो अक्यूज्ड होते हैं वो इनोसेंट प्रूफ हो जाते हैं because of the lack of the witnesses in the court. मगर ये सिस्टम है और सिस्टम में जो लिखा है हमें उसी को फॉलो करना पड़ता है। तो याद रखिएगा कि selfinscrimination लॉ क्या होता है कि आप किसी इंसान को खुद के लिए, खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए मजबूर नहीं कर सकते, क्योंकि एक बात याद रखिएगा, एक इंसान तब तक गिल्टी नहीं है जब तक कि कोर्ट उसे गिल्टी नहीं करार देता। तो उम्मीद है अब आप लोगों को समझ में आया होगा कि article twenty, twenty subsection one, article twenty subsection two and twenty subsection three में ये जो तीनों लॉ लिखे गए हैं, expostfactolaw, doctrine of doublejeopardy and selfinscrimination law, ये right of the accused person के लिए हैं, उनके अधिकार के लिए है। तो उम्मीद है article20 आपको समझ में आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Wish you all a very good luck, take care, good bye, Shaba खैर, गुड नाइट।